जय श्री राम। सिंह राशि के दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से आपके दैनिक राशिफल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों, आपका राशिफल लेकर हाजिर हैं। बात करेंगे गुरुवार 29 अगस्त 2024 का दिन आपके लिए कैसा रहेगा। तो आइए राशिफल जानने से पहले आज के पंचांग के बारे में जानते हैं। आज गुरुवार 29 अगस्त 2024, भाद्रपद कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय छः बज पाँच बज के अंठावन मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त छः बज के छियालीस मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा पूरे दिन मिथुन राशि में गोचर करेंगे। आज जिन बच्चों का जन्म होगा उनकी राशि मिथुन होगी। अब बात करेंगे आज के शुभ मुहूर्तों के बारे में। तो आज ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के अट्ठाईस मिनट से सुबह पाँच बज के तेरह मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के छप्पन मिनट से बारह बज के सैंतालीस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा दो बज के तीस मिनट से शाम तीन बज के इक्कीस मिनट तक। आज के दिन अमृतकाल का समय रहेगा छः बज के बीस मिनट सुबह से लेकर सुबह आठ बजे तक। साथ ही आज सर्वार्थ सिद्धि योग भी बना हुआ है चार बज के उनतालीस मिनट शाम से लेकर तीस अगस्त को पाँच बज के अंठावन मिनट सुबह तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी शुभ कार्य आरंभ कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा दोपहर बाद एक बज के अंठावन मिनट से लेकर शाम तीन बज के चौंतीस मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत नहीं की जाती है। अब बात कर लेते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो सिंह राशि के दोस्तों, सेहत के लिहाज से दिन बहुत अच्छा है। आपकी प्रसन्नता ही आपके आत्मविश्वास को बढ़ाएगी। खर्च करते समय आगे बढ़ने से बचें, नहीं तो जेब खाली होकर घर लौटेंगे। घरेलू मामलों पर तत्काल ध्यान देने की ज़रूरत है। आपकी ओर से लापरवाही महंगी पड़ सकती है। किसी भी गलत और बेवजह की बात से खुद को दूर रखें, क्योंकि इसकी वजह से आप परेशानी में पड़ सकते हैं। कार्यक्षेत्र में आज आपकी दक्षता की परीक्षा होगी। इसके साथ ही इस राशि के लोगों के लिए आज का दिन शानदार रहेगा। आज आपकी सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूरी होंगी और आपके जीवन में सफलता मिलेगी। नौकरी करने वाले लोगों के अधिकारियों के साथ बेहतर संबंध रहेंगे, जिससे काम का तनाव नहीं रहेगा। इस राशि के जो लोग टेलीविज़न के क्षेत्र में काम करते हैं उन्हें आज कोई बड़ा ऑफर मिल सकता है। सिंह राशि के दोस्तों, आज के दिन मित्र आपका परिचय किसी खास व्यक्ति से करवाएंगे, जिसका आपकी सोच पर गहरा प्रभाव पड़ेगा। दूसरों को प्रभावित करने के लिए ज़रूरत से ज़्यादा खर्च ना करें। घरेलू काम का बोझ और पैसों को लेकर तनाव आज आपके दाम्पत्य जीवन में थोड़ी परेशानी पैदा कर सकता है। झूठ बोलने से बचें, क्योंकि इससे आपका प्रेम संबंध खराब हो सकता है। आने वाले समय में ऑफिस में आपका कई तरह से अपना असर दिखाएंगे। अचानक यात्रा के कारण आप भागदौड़ का शिकार हो सकते हैं। आपको अपने जीवन साथी से जुड़ी कोई ऐसी बात पता चल सकती है जिसे आप कभी जानना नहीं चाहते थे। साथ ही इस राशि के लोगों का जीवन आज अच्छा रहने वाला है। आज आपका मन धार्मिक कार्य करेगा। इस राशि के लोग आज पत्नी से कोई कड़वी बात ना कहें, विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है।
खासकर सिंह राशि के छात्रों को सीनियर से कुछ सीखने को मिल सकता है। जो लोग नया घर खरीदने की सोच रहे हैं तो आज का दिन उनके लिए बहुत ही बेहतर बना हुआ है। सिंह राशि के दोस्तों, आपका उदार स्वभाव आज आपके लिए कई खुशी के पल लेकर आएगा। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार निश्चित है। बहन की शादी की खबर आपके लिए खुशियां लेकर आएंगी। हालांकि उनसे दूर रहने का ख्याल आपको दुखी भी कर सकता है, लेकिन आपको भविष्य के बारे में सोचना बंद कर देना चाहिए और वर्तमान का भरपूर आनंद लेना चाहिए। आज आप जीवन के सच्चे प्यार की कमी का अनुभव करेंगे। ज़्यादा चिंता ना करें, समय के साथ साथ सब कुछ बदल जाता है और आपकी रोमांटिक लाइफ भी बदल जाएगी। इस राशि के लोगों की आज निराशा दूर होगी। सिंह राशि के जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें आज प्रमोशन मिल सकता है। जो लोग शादीशुदा हैं उन्हें आज अपने जीवन साथी का आज साथ और सहयोग मिलेगा। इस राशि के जो लोग नृत्य, संगीत आदि के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उन्हें आज कोई नया पद प्राप्त होगा। खासकर जो लोग कपड़ों का व्यवसाय करते हैं उन्हें आर्थिक लाभ मिल सकता है। आज आप परिवार के साथ कहीं डिनर पर जा सकते हैं। आज आप मानसिक रूप से स्वस्थ नजर आएंगे। साथ ही शाम के समय थोड़ा आराम करें। अचानक नए स्रोतों से धन की प्राप्ति होगी, जिससे आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा। आपके प्रियजन खुश हैं और आपको उनके साथ शाम के लिए कुछ योजनाएं बनानी चाहिए। आज अपने प्रिय के रवैये के प्रति बहुत संवेदनशील रहेंगे। अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें और ऐसा कुछ भी करने से बचें जिसके लिए आपको जीवन भर पछतावा हो। तो सिंह राशि के दोस्तों, ये था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। जय श्री।